वेलकम टो माई चैनल लर्न वीदेश्टी दोस्तों इस इस दा नंबर सिस्टम अलजेवरा पार्ट 17 सेशन इस सेशन में हम देखेंगे राके से आदाओ कि क्लास नोट्स के कोशन कोशन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें कोई भी वीडियो डालू तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो देर नहीं करते हैं मैं स्टार्ट करते हैं सेशन को देखो कोशन नंबर 96 क्या कर रहा है कि X से देखो X प्लस वन अप्लाई करेंगे और मेथड टू से भी अप्लाई करेंगे प्रोसेस कैसे हो सकता है यह बताओ X स्कॉयर माइनस वन बाई X स्कॉयर लिका ला है यह आप फर्मूला एक पड़े हो कि A स्कॉयर माइनस B स्कॉयर क्या होता है A प्लस B इंटू क्या होता है A माइनस B तो इसी वाला वे से आप कर सकते हो आसानी से क्या x plus 1 by x पता है x minus 1 by x find out कर लो आसानी से questions लगा लो दूसरा वे क्या है दूसरा वे क्या है कि देखो हमें x plus 1 by x find out हो चुगा है कितना है 3 है ठीक है x plus 1 by x is equal to 3 है तो क्या मैं इस से यह ची लिकाल सकता हूँ देखो क्या लिकाल सकता हूँ x square plus 1 by x square बढ़ा सकता हूँ मैंने बताया था फार्मूला कौन सा यूज करेंगे k square minus 2 k square minus 2 का मतलब क्या 9 minus 2 3 का square 9 minus 2 यानि कि 7 हमारे पास आ क्या गया x square plus 1 by x square या गया अब मैंने आपको बताया था एक फार्मूला कि अगर x square plus 1 by x square हो is equal to k हो यहाँ से power घटाना है x अगर x plus 1 by x करना है तो क्या होता है अंदरूट k plus 2 अगर minus करना था x minus 1 by x तो क्या होता है k minus 2 यह दोनों चीजें मैं बता चुका हूँ तो जैसे देखो अब यहाँ से देखो x पे power यह क्या है फोर है यहाँ पे फोर होगा न दोनों का अब इस पे power घटाना है घात दो कम करना है तो x square minus वो भी minus में तो कौन सा यूज करेंगे नीचे वाला अंदर root k minus 2 k minus 2 k minus 2 का मतलब क्या 47 minus 2 47 minus 2 तुम्हारा कितना हो जाएगा देखो root 45 root 45 को क्या लिख सकते हो root 45 को लिख सकते हो तुम 5 into 9 यानि कि 9 का 9 का square root कितना हो 3 root 5 3 root 5 तुम्हारा क्या हो जाएगा answer तो इस तरह से आप questions कर सकते हो दूसरा way और भी हो सकता है क्या दूसरा way हो सकता है मैंने अभी बताया था देखो अब मैं दूसरा way बताने जा रहा हूँ दूसरा way के लिए मैं erase कर लूँ देखो erase कर लेता हूँ ठीक है एक से पूरा ही erase कर लेता हूँ जैसे देखो दूसरा way मैंने आपको अभी बताया था यहाँ पे देखो कि method 2 भी apply कैसे कर सकते हैं क्या दिया हुआ कि x square minus 1 by x square मैंने इसको बोला था ना a square minus b square क्या होता है a plus b into क्या होता है a minus b तो मैं इसको लिख सकता हूँ ना x plus 1 by x into क्या x minus 1 by x x plus 1 by x तो दिया हुआ है 3 हम इसको लिकालने तो क्या answer आजाएगा तो देखो इसके लिए हम क्या करते थे मैंने बोला था x plus 1 by x is equal to क्या दिया है 3 फिर क्या मैंने बोला था कि यह लिकाल लो x square plus 1 by x square अगर x square plus 1 by x square लिकाल होगे तो कितना हो जागा 9 minus 2 k square minus 2 यानि कितना हो जागा 7 इससे क्या लिकाल लो तुम X ठीक है यहां तक समझ में आगा 7 अब देखो इससे मैं डाइरेट क्या लिकाल दो X-1 by X पावर वाला बताया था ना यह वाला चीज एक से स्क्वार प्लस 1 by X स्क्वार अगर K हो तो यहां से दो चीजे अगर X-1 by X लिकालना है तो अंदर रूट K-2 अगर X-1 by X लिकालना थो क्या क्या एक से माइनफ लिकालना है, 가격 माइनस लिकालना है, तो यह सब़ुपी आपको बताने के लिए कर रहा हूँ अदरवाई ये एक लाइन का ओरली question है without pen and paper बना सकते हो next question देखो next question कर रहा है कि x next question ये कर रहा है कि x plus 1 by x equal to 4 हो तो इसका बहुत आसान तरीका है यार ये तो बहुत ही आसान question है question क्या कर रहा है जैसे देखो 97 में question ये तो बहुत आसान question है कैसे करोगे देखो x square plus 1 by x square करोगे तो क्या हो जाएगा तुमारा k square minus 2 16 minus 2 फार्मूला पढ़े हो ना k square minus 2 तो 16 minus 2 कितना हो गया 14 यानि कि x square plus 1 by x square 14 अगर इसका power फिर लिखना है x power 4 plus 1 by x power 4 फिर 14 का square minus 2 यानि कि 196 minus 2 कितना हो जाएगा 194 लेकिन question में यहाँ पे अगर question तुमसे ये कह दिया question में लेकिन real में जो राके से याद होगा question है वो क्या question है वो मैं लिख देता हूँ question क्या कर रहा है कि x plus 1 by x अगर तुमारा 4 हो तो question लिकालना है x power 4 by 1 by x power 4 की value minus वाले में लिकालना है तो minus वाला भी आसान है उसको भी कर सकते हैं जैसे देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ x square minus 1 by x square का whole square अब a square minus b square पर तोड़ देखो x square plus 1 by x square दूसरा क्या x square minus 1 by x square direct अब यहाँ से देखो दो formula यहाँ से देखो अगर x square plus 1 by x square लिकालोगे क्या लिख होगे k square minus 2 यहाँ 16 minus 2 यहाँ किया होगे 14 अगर x square minus 1 by x square लिकालना है तो मैंने बताए था k square plus 2 लिख लो k square plus 2 लिखना है तो तुम क्या करोगे 14 4 ka square कितना होगे 16 plus 2 यादिकी कितना होगे 18 बस simple multiply कर दो 14 किसकी value 14 आगे इसकी value कितनी है, 14 और 18 कितना हो जाएगा तुम्हारा 14 और 18 तुम्हारा हो जाएगा कहीं कुछ गड़वड तो नहीं हम कर लिए न ये चीज़ ध्याम देना कहीं गड़वड तो नहीं कर लिए हाँ, देखो k square plus 2 k square plus 2 तुम्हारा ये हो जाएगा ठीक है ये तो ठीक है, यहां तक सही है, हमने यहां तक इसको square और plus minus cube ठीक है, अच्छा, ठीक है ये देखो, ये फार्मूला यहां पे apply, ये वाला चीज नहीं था हमने ये वाला चीज, हाँ, यहीं तो मैं बोला हूँ कहां गड़बड हुई है, देखो जैसे देखो, हमने फार्मूला क्या पढ़ाता है, गर x plus 1 by x is equal to k हो, तो हमने क्या पढ़ाता है, x square plus 1 by x square क्या होता है, k square minus 2, लेकिन दूसरा पढ़ेते क्या, x minus 1 by x is equal to k हो, इस case में भी x square plus 1 by x square लिकाना है, तो k square plus 2 इस case में होता है, बट यहां पे minus नहीं था, तो यहां पे plus था, तो इस question में यहां तक आ गया, अब यहां से हम direct use कर लेंगे, एक वाला फार्मूला हमने एक चीज़ पढ़ाता हूँ, जैसे देखो, मैंने घात एक कम करने वाला फार्मूला बताया जैसे देखो, यहां पे आप यूज करोगे, तो जैसे देखो, मैंने एक फार्मूला लिखी देता हूँ, x square plus 1 by x square is equal to k हो, मैंने यह चीज़ बताया था, कि दो घात कम करना है, दो फार्मूला मैंने बताया था, कि अगर प्लस 1 by x लिखना है तो प्लस लिखना है, के प्लस 2, माइनस देखो, अब मैं तुम को एक चीज और बता देता हूँ, कि direct कैसे जाना है, देखो तो मैं क्या करता हूँ एक बार इसका कर लेता हूँ देखो यहां आ गया अब एक बार फिर से इरेज करना पड़ेगा मैं इधर इरेज कर दूँ एक मिनट जैसे देखो हमें चाहिए क्या ये तो हमें मिल गया अब दूसरा हमें चाहिए क्या हाँ देखो दूसरा हमें चाहिए क्या इसका मैं पावर फोर कर दूँ इसका पावर फोर करूँगा ये तो ओल रेडी देखो यहां हमें पावर फोर किया हुए फिर बात तो अहीं आ जाएगी यार option 1 ही आ जाएगा क्योंकि यहां पर फिर रखोगे तो x पर power 4 आगे अभी यहां से फिर हमें ले जाना पड़ेगा यहां से मैंने यह power 4 कर लिए और यहां से मैं direct क्या जाऊंगा जंप करूंगा यहां पर x square minus 1 by x square तो x square minus 1 by x square यह वाला फार्मूला लिका लूँगा यह वाला से 192 और 192 अब आपको पता है तो यह तुम्हारा क्या हो जाएगा देखो 64 into कितना हो जागा 3 64 into 3 कितना होगा 192 8 root 3 लिख सकता हूँ देखो यह 14 आ गया और इसकी value क्या आगे 8 root 2 14 वाट है 112 root 3 यह तुम्हारा क्या हो जागा answer फिर से अगर कोई confusion है तो मैं आपको पूरी की पूरी चीज बता देखो दोनों question को फिर again मैं आपको एक बार repeat कर हो देता हूं अगर यह question लिकालना है तो यह question लिकालना है और मैं इसके साथ साथ दोनों question लिकालना है तो देखो कैसे लिकालों गें कीडियर यहां से ऐर बढ़ना है तो हम क्या करेंगे x square plus 1 by x square लिका लेंगे चौदा का स्क्वार माइनस टू प्र अनिस टू तो यह क्या हो जाएगा एक्स कॉर प्लस वन अग्स क्वार दूसरा क्या हो हो जागा एक्स कोर माइनस वन भई x square, तो देखो, ये तो मिल गया है x square plus 1 by x square, इसकी भेलो कितनी मिली है, 14, और इसकी लिकाल नहीं है, यहां से हम लिकाल सकते हैं, कैसे, देखो, मैंने एक फार्मूला पता था कि x square plus 1 by x square is equal to k हो, घात अगर कम करना अगर plus में, दो घात कम करना है plus में है, plus में है, करना है तो अंदर root k plus 2, अगर minus में करना है, यहीं x minus 1 by x तो क्या लिखोगे, अंदर root k minus 2 तो यहां पे देखो, घात किस में करना है minus में करना है न, कम दो x square minus 1 by x square क्या कर लोगे, अंदर root 194 minus 2, second वाला यूज करेंगे, यानि कितना हो जाएगा 192, 192 को अगर break करोगे तो कितना हो जाएगा, 64 into 3 यानि 64 का कितना हो जाएगा 8 और root 3, तो ऐसे हैं रहने तो यानि 8 root 3, यानि तुम्हारा इसके भेलो कितना होगे, 112 root 3 यानि इसकी भेलो तुम्हारी इस वाले question की मिल गई तुम्हारी 112 root 3, अगर तुमसे प्लस वाला पूछता, तो कितना हो जाता 194, तो दोनों question को मैंने दो question बना दिया बट question इसमें real में पूछा हुआ था ये वाला question, books में, ठीक है तो इस तरह से आप आसानी से question बना सकते हो next बढ़ जाओ, next question देखो कह रहा है कि x plus 1 by x 3 है, तो x minus 1 by x क्या होगा, ठीक है, देखो ये बहुत इतना आसान question है कि देखो इसको हम आसानी से बना सकते हैं, कैसे बना सकते हैं, जैसे देखो, मैंने बताया था इसको इधर बढ़ जाओ, x square plus 1 by x सक्वार करोगे, तो 3 का सक्वार k सक्वार माइनस 2, k सक्वार माइनस 2 का मतलब क्या, 9 माइनस 2, 9 माइनस 2 कितना हो गया, 7, अब यहां से मैंने आपको घात कम करना बताया था, x minus 1 by x वाला फार्मूला, कि x सक्वार plus 1 by x सक्वार, क्या हो तुमारा k हो, अगर तुमसे minus का है, x minus 1 by x तो क्या लिखोगे, अंदर root k minus 2 k minus 2 कर लो, अंदर root 7 minus 2 7 minus 2 क्या हो जागा, root 5 और root 5 इसका क्या हो जाएगा answer, तो यहीं तो पूछ रहा है root 5 हमने क्या कर लिया, answer लिख लिया दूसरा देखो, अगर 99 question कर रहा कि, x minus 1 by x is equal to 1 है, अगर x minus 1 by x is equal to 1 है, तो question कर रहा x की value find out करो, और root x की value find out करो, तो देखो इस question में क्या करोगे, हम यहां से क्या करते है, x square plus 1 by x square की value लिकालते हैं, तो इस case में हमें क्या पता है, k square plus 2 होगा हमने पढ़ा था, x plus 1 by x is equal to k हो, तो x square plus 1 by x square लिकालना हो, तो क्या होता है, k square minus 2, लेकिन अगर x minus 1 by x is equal to k हो, अगर x square plus 1 by x square लिकालना हो, तो क्या होता है, k square plus 2, तो k square plus 2, यानि कि 1 का square 1 plus 2, यानि कितना हो गया, 3, क्योंकि k की value होती है, k की value, तो यहां से हमारा क्या पता चल गया कि x square plus one by x square क्या हो गया तुम्हारा three अब x square plus one by x square three हो गया यहां से मैंने एक और फार्मूला बता है था कि अगर घात कम करना है प्लस में करना है तो अंदर उट क्या हो जाता है k plus 2 तो k की value कितनी है 3 3 plus 2 यानि कि क्या हो गया रूट फाइप, रूट फाइप हो गया न, देखो हमारे पास दो चीज मिल गया, कि X-1 by X, तुम्हारा कोश्चन में गीवेने क्या है, 1, और तो हमने लिकाला क्या है, X-1 by X क्या लिकाला है, रूट 5, अब मैं क्या कर रहा हूँ, हमसे कोश्चन क्या रहा है, X की भैलू, एड कर लो, तो 2X is equal to क्या हो गया, 1 प्लस रूट 5, अगर X की भैलू कहता है, तो 1 प्लस रूट 5 by क्या हो जागा, 2, यहां तक answer हो गया, X की भैलू क्या हो गई, 1 प्लस रूट 5 by 2, अगर इसका भी root पूछ रहा है तो root कर लो 1 plus root 5 by 2 ये तुम्हारा क्या हो जाएगा answer, दोनों का answer हो जाएगा क्योंकि अगर इसकी value पूछ रहा है तो इसमें भी एक root कर लो ये तुम्हारा क्या हो जाएगा answer, next question देखो next question, question number 100 question number 100 क्या कर रहा है x पे power 4 plus 1 by x पे power 4 हो तो x q minus 1 by x q मैंने formula क्या पढ़ा था देखो मैंने formula पढ़ा था कि x minus 1 by अगर x की value k हो अगर पूछा कि x q minus 1 by x q तो मैंने क्या बताया था कि k q plus 3 k हो जाता है ये formula मैंने आपको बताया था तो किसी तरह हमें ये लिकालने के लिए हमें यहाँ तक पहुचना पढ़ेगा यहाँ तक पहुचने के लिए हमें एक step क्या बढ़ना पढ़ेगा x square plus 1 by x square power 2 वाला कौन सा वाला x square plus 1 by x square equal to k हो k हो तो इसका power 2 कम करने के लिए x plus 1 by x क्या होता है x plus 1 by x मैंने बताया था कि k plus 2 होता है अगर माइनस लिकालना होता है X माइनस तो K माइनस 2 होता है यह फार्मूला हम पढ़े चुके हैं कितनी बार तो देखो यहाँ पे X स्क्वार प्लस 1 बाई X स्क्वार लिकालना है तो अंदर उट क्या हो जगा 23 प्लस 2 यानि की रूट 25 यानि क्या हो गया 5 अब यहाँ से मैं लिकाल सकता हूँ न डिरेक्ट X माइनस 1 बाई X फिर यहीं सेम वाला नीचे वाला फार्मूला अंदर उट क्य माइनस 2 वाला लगा के अभी तक क्य प्लस 2 लगा था अब क्या हो गया यानि कि 5 माइनस 2 यानि कितना हो गया अब रूट 3 मिल गया हमें मिल क्या गया X-1 by X is equal to root 3 अब लिकालना है यह डिरेक्ट यानि कि यह वाला फार्मूला यूज करोगे XQ प्लस 1 by XQ क्या होता है क्यूप प्लस 3 के क्यूप प्लस 3 के मनलब क्या है root 3 का whole cube plus 3 into root 3 यानि कि root 3 का root 3 का whole cube लिकलना है तो root 3 का square कर लो root 3 का square into root 3 कर लो यानि कि क्या root 3 का square 3 into root 3 यानि क्या हो गया 3 root 3 plus 3 root 3 यानि तुम्हारा हो क्या गया finally तुम्हारा आ जाएगा 6 root 3 तो 6 root 3 तुम्हारा क्या हो जाएगा answer और यहीं इस question का क्या गर रहा है six root three तुम्हारा हो जागा answer यह सब चीज़े मैं आपको बताने के लिए कर रहा हूं नहीं तो just मैं direct यह लिखता direct यह लिखता और direct answer लिख देता यह सब चीज़े मैं आपको बताने के लिए करना हो अगर आप भी practice करने लोगा तो आप से भी हो जाएगा अगर चैनल अच्छा लगा अगर real में आपको वीडियो से help मिलती है तो please like और share करें वीडियो को और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को subscribe कर लें क्योंकि यहां पे मैं देता हूँ डेली राकेस यादाओ के class notes की वीडियो solution ताकि आपको better understanding हो सके thank you bye bye मिलते हैं next